Hello everyone, क्या आप अपने बच्चे को English Language Read करना सिखाना चाते हैं? अगर ऐसा है तो ये वीडियो आपके लिए हैं English Language सिखाने के लिए हम टू एप्रोचिस का यूज़ कर सकते हैं First one is Phonic Approach and another one is Whole Language Approach इस वीडियो में मैं आज आपके साथ Phonic Approach डिस्कस करने वाली हूँ और आने वाली नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ Whole Language Approach डिस्कस करूँगी तो सबसे पहले हम समझते हैं कि What is Phonic? Phonic एक मैथड ओफ टीचिंग है जिसके त्रू हम बच्चे को English Language Read और Write करना सिखाते हैं और वो हम कैसे करते हैं? For example, माल लेजिए ये दो वर्ड हैं B-A-G और B-E-G अब ही हमने बच्चे को दिये और बच्चे को Read करना है लेकिन उसको नहीं पता ये कैसे Read करेंगे और ये क्या लिखा है? तो सबसे पहले हम क्या करेंगे? बच्चे को हर एक लैटर की Individual Sound सिखाएंगे और जब वो Sound सीख जाते हैं तो हम उन्हें धीरे-धीरे Blending सिखाते हैं कि कैसे ये Sound हमें Blend करके Word को Read Out करना है अगर बच्चे को Sound आएगी तो वो इसे पढ़ेगा B-A-G-B-E-G और इसे पढ़ेगा B-A-G-B-E-G और बच्चे को One by One दिखाएंगे और उसको उसकी Sound बताएंगे देरे-देरे आप देखेंगे बच्चे को सारे जो Alphabet से उनकी Sound खुद ही पता जल जाएगी ठीक है तो आप हम देखता है किस तरे के से में perform करना है स्वार्तिक वाट इस इस? स्वार्तिक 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 ग, very good very good हाग तो जो sound Swastik बूल रहे हैं वो उसको साथ के साथ बता रही है Swastik ले दुट जब very good टे ग, ग, का very nice यह ला, ला, ला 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 अव्लो ऴुड़ ला व्ली ला अ आण ला बहां समय ह Yuk क्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट – रुड़ एड़ मेंब करा लगा Rob रणन्हेफ रणन्हेफ टु स्क्षि य्ग त Ale no this is not n no this is not n up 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 this तो पहरेंस इस तरह के से साउंड बताईए बच्चा पूद इंजोई करेंगा दिमें एक बार करा दीजे गभी भी और फिर आप इस तरह की से पिक्चर काड ले सकते हैं कि यहां पे पिक्चर बनी हैं और यहां पे यहां पे अलफबेट लेकिया हैं कि बच्चा हर एक की साउंड बताएंगा वो ज से कह रीड करना है तो वो पिक्चर देखकर रीड करेगा वह मीन हमालव मुटी बच्ची को बस साहूंड इस पताना है जब ए रेड साउंड एड what is this okay very good okay read it very nice yes very good very nice lovely very good पर इस activity से क्या होता है phonic sound तो बच्चे को आती है reading habit भी develop होती है बच्चे में और थोड़ा सा familiar हो जाता है words के साथ तो इस वीडियो में हमने देखा कि phonic sound कैसे सिखानी है और उनको practice कैसे करानी है blend करने की next वीडियो में हम whole language approach के बारे में पढ़ेंगे और आने वाली और भ पोनिक्स के उपर होने वाली है अगर आप चाहते हैं कि आपसे important वीडियो मिस ना हो तो चैनल को subscribe कर लीजिए और bell icon भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको notification भी time पर मिल सके I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर ऐसा है तो क्यों क अबंचे खबंचे बुटे और आप ये रेक्सीन स्थिए और आपको इंचे रख वीडियो और आपको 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 कर दो